राधे राधे, कुंज बिहारी, श्री हरदास, निर्जला एकादशी का व्रत किस दिन रखा जाएगा? यह प्रश्न इस समय बहुत सारे भक्तों के मन में है। यह असमंजस है कि श्री निर्जला एकादशी का व्रत 10 जून को रखें अथवा 11 जून को रखें। हालाँकि मैंने तीन चार दिन पहले ही एक वीडियो बनाकर उसमें बताया था, जिसमें निर्जला एकादशी की संपूर्ण जानकारी दी थी कि Shri Bankey Bihari Ji मंदिर में निर्जला एकादशी का व्रत कब है। उसके बाद भी, और मैंने स्पष्ट कहा था कि Shri Bankey Bihari Ji मंदिर के अनुसार मैं बता रहा हूँ, पुनः मैं स्पष्ट करना चाहता हूँ, Shri Bankey Bihari Ji मंदिर में निर्जला एकादशी का व्रत 10 जून 2022 शुक्रवार के दिन है। अब बहुत सारे भक्त कह रहे हैं कि हमारे यहाँ तो 11 जून को है, तो होता क्या है, सभी मंदिर अपने अपने पंचांग का अनुसरण करते हैं। Shri Bankey Bihari Ji मंदिर में जो भी व्रत एवं उत्सव निर्धारित होते हैं वो काशी विश्व पंचांग के अनुसार होते हैं, जिसके अनुसार Shri Bankey Bihari Ji मंदिर में निर्जला एकादशी का व्रत 10 जून 2022 शुक्रवार के दिन है। इसी समय यानी 10 जून को ही Shri Bankey Bihari Ji मंदिर में एकादशी मनाई जाएगी। बांके बिहारी जी का व्रत नहीं होता है, लेकिन एकादशी के दिन बांके बिहारी जी को हम कच्चा प्रसाद नहीं लगाते हैं, अर्थात रोटी, कढ़ी, दाल, चावल जो भी कच्चे प्रसाद में आता है वो 10 जून को Shri Bankey Bihari Ji को नहीं लगाया जाएगा। Shri Bankey Bihari Ji 10 जून को पक्का प्रसाद अर्थात पूड़ी, कचौड़ी आदि का भोग लगाएँगे और शनिवार को प्रतिदिन की भांति राजभोग में कच्चा प्रसाद पाएँगे। तो आप सब अपने अपने पंचांग के अनुसार एकादशी का व्रत रखें। यदि आप Shri Bankey Bihari Ji मंदिर के अनुसार सभी उत्सव मनाते हैं तो 10 जून को मनाएँ। यदि आप अन्य पंचांग का अनुसरण करते हैं जिनमें 11 जून की दी हुई है, या आपके गुरु स्थान पर जब भी एकादशी मनाई जा रही है आप उसके अनुसार बना सकते हैं, कोई गलत नहीं है। किसी को ना गलत कहने की सामर्थ्य हमें कि 11 वाले गलत हैं या 10 वाले गलत हैं, क्योंकि एकादशी के व्रत में शुद्ध भावना का होना आवश्यक है। तो आप सभी दूसरों के प्रति भी अपनी भावनाएँ अच्छी रखें, सभी का सम्मान करें। सभी भक्त हैं ठाकुर जी के, सभी अपनी अपनी सामर्थ्य के अनुसार ठाकुर जी की सेवा करते हैं, भक्ति करते हैं, भजन करते हैं, कीर्तन करते हैं। तो आप सब भी इस विवाद में ना पड़ें। आप जिस अनुसार एकादशी का व्रत रखना चाहते हैं उस अनुसार रखें। हमारे यहाँ 10 जून की है तो हम 10 को रख रहे हैं, और मेरा काम है कि बांके बिहारी जी मंदिर के अनुसार व्रत उत्सव बताने का, तो वो मैं बताता हूँ। श्री कुंज बिहारी श्री हरदास, आप सब प्रेम से व्रत रखें, खूब भक्ति करें ठाकुर जी की, यही प्रार्थना मैं आप सबसे करता हूँ। और बांके बिहारी जी के श्री चरणों में यही प्रार्थना करता हूँ कि आप सबको सद्बुद्धि दें, सभी पर ठाकुर जी की असीम अनुकंपा बरसती रहें, सभी खुश रहें, सभी सुखी रहें। श्री कुंज बिहारी श्री हरदास।